Hello friends, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि किन लोगों को पीच कलर करेक्टर परचेज करना चाहिए और किन लोगों को परचेज करना चाहिए ऑरेंज कलर करेक्टर। हम अक्सर अपने डार्क सर्कल को, डार्क स्पॉट्स को हाइड करने के लिए कलर करेक्टर का करते हैं यूज़, बट हमें ये नहीं पता होता कि हमारी स्किन के शेड के लिए ऑरेंज परफेक्ट है या परफेक्ट है पीच कलर करेक्टर। तो ये शेयर करने जा रही हूँ मैं आज के इस वीडियो में। So please guys let's start.
So so, ये है मेरे पास एल ए गर्ल के प्रो कंसील कलर करेक्टर। तो एक ऑरेंज है और एक है पीच। तो आप कलर देख सकते हो, टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा थिक है और ये करेक्टर देते हैं आप लोगों को फुल कवरेज।
तो जब भी आपने Orange Corrector यूज़ करना है तो एक बात का ध्यान रखें कि अंडर आई एरिया पे आपने इतनी अमाउंट में Orange Corrector को कभी नहीं करना अप्लाई। जस्ट आपने लिटिल फिंगर की हेल्प के साथ डॉटेड फॉर्म में पहले अप्लाई कर लेना है, then concealer brush की हेल्प के साथ इसको हल्के हाथों से करना है डैप। तो अगर फेयर स्किन के ऊपर आप Orange Corrector अप्लाई करोगे तो आपको ऐसे मिलेगा रिजल्ट, बट अगर फेयर स्किन के ऊपर अगर आप peach corrector को करोगे अप्लाई, तो मैं peach corrector एक साइड पे कर रही हूँ अप्लाई, तो जो ये peach corrector है ये आपके डार्क स्पॉट एकदम से कर देगा हाइड। Orange Corrector को सेट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, तो बहुत अच्छे से हमें सेट करना पड़ता है, नहीं तो मेकअप डेफिनेटली केकी हो जाएगा। और अगर हम peach corrector का यूज़ करते हैं फेयर स्किन टोन वाले peach corrector के बाद आप डायरेक्ट फाउंडेशन का कर सकते हो यूज़, कोई और लेयरिंग करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपने फाउंडेशन को इस तरह से कर लेना है अप्लाई और ब्रश की हेल्प के साथ अच्छे से कर लें ब्लेंड। तो ये क्विक और इजी वे है फेयर स्किन टोन वालों के लिए अपने डार्क स्पॉट को हाइड करने के रिगार्डिंग। तो देखा आपने कितना क्विकली मेरा मेकअप बेस हो गया सेट इस पीच कलर के करेक्टर की हेल्प के साथ। बट अगर आप Orange Corrector अप्लाई करते हो then orange corrector को हाइड करने के लिए आपको डार्क कलर का पहले कंसीलर अप्लाई करना पड़ेगा, then बाद में आप करोगे फाउंडेशन का यूज़। तो इसमें ज़्यादा लेयरिंग हो जाती है, तो यही बेस्ट ऑप्शन है फेयर स्किन टोन वालों के लिए। Orange Corrector यूज़ करने की बजाय आप peach corrector ही करें यूज़। तो आप देख सकते हो अब दोनों साइड पे कोई भी डिफरेंस नज़र नहीं आ रहा, peach corrector में और Orange Corrector वाली साइड दोनों अब इक्वली लग रही हैं, इक्वली मेकअप बेस लग रहा है। तो वही काम peach corrector कर देगा, तो इसीलिए Orange Corrector ना करें यूज़ फेयर स्किन टोन वाले।
डिफरेंस दोनों कलर करेक्टर को अप्लाई करने के बाद, तो अगर आपकी स्किन का कलर फेयर टू मीडियम है, dark spots हैं, डार्क सर्कल्स हैं, तो हमेशा पीच कलर करेक्टर का करना है यूज़। अगर आपकी स्किन का कलर वीटी डस्की है, डार्क कॉम्प्लेक्शन है, आप लोगों ने डार्क स्पॉट्स को, dark circles को हाइड करने के लिए ऑरेंज कलर करेक्टर का करना है यूज़। तो यही अक्सर डाउट रहता है कि हमें कौन सा शेड करेगा सूट। तो ये सिंपल वे है, इस बात को आपने ध्यान रखना है जब भी कलर करेक्टर अपनी स्किन के लिए करना है परचेज। आज का ओवरऑल वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया कि हमें पीच कलर करेक्टर परचेज करना चाहिए या परचेज करना चाहिए orange colour corrector. And I hope आज का वीडियो देखने के बाद अब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा और डेफिनेटली अब आप राइट कलर करेक्टर कर सकते हो परचेज अपनी स्किन के लिए। तो ये था मेरा आज का overall video and I hope guys you like this video. Then please guys don't forget to like, share and subscribe. And thank you so much for watching. Bye bye.